Welcome to Eklavya study point and I am Sachin. और आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को class 12 CBSE board exam 2023 के लिए जो आपका Home Science सब्जेक्ट है English मीडियम में, पूरे सिलेबस में से जितने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बनते हैं वो मैं आपको करवाने वाला हूं, ताकि आपने अगर अभी तक कुछ नहीं पढ़ा पूरे साल तो आप ये वीडियो देखोगे तो आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो Instagram पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, यूजर नेम आप सभी के सामने लिखा ही हुआ है। और आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि फैक्ट्स विद भरत नाम से जो चैनल है आप इसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। यहाँ पे आपको बहुत सारे फैक्ट्स से रिलेटेड वीडियोस देखने को मिलने वाली है। और हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे आपको पीडीएफ नोट्स प्रोवाइड करवा दिए जाते हैं। Class 12 ESP new group हमारा जो है ये टेलीग्राम ग्रुप है। और आप हमारी वेबसाइट को ज़रूर विजिट करें, यहाँ पे आपको अलग-अलग सब्जेक्ट्स के नोट्स मिल जाते हैं। W W W dot eklavya study point dot com जो है हमारी वेबसाइट है। तो अब मैं आपको लेके चलता हूँ one shot video में, ठीक है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं पूरे सिलेबस से। तो सबसे पहले इमेज बेस्ड क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो ये जो सबसे पहली इमेज है इसको ध्यान से देख लो, ये शोला क्राफ्ट है उड़ीसा का, और कर्नाटका का है ये चन्नपटन डॉल्स, और राजस्थान का है ये कार्व स्टैच्यूज होते हैं, ठीक है। ये एमसीक्यूज में पूछ सकता है इमेज बेस्ड क्वेश्चंस में। और ये महाराष्ट्र की वारली पेंटिंग्स हैं जो आप देख रहे हो, और ये राजस्थान का पेपेट्री आर्ट है, या जिसको हम कठपुतली आर्ट भी कहते हैं। कुछ और आपको पिक्चर्स दिखा देता हूँ। ये है कोकोनट क्राफ्ट केरला का, और असम का बैम्बू क्राफ्ट है। फिर उसके बाद है कशीदकारी, यानी कि एम्ब्रॉयडरी आर्ट्स है कश्मीर का, ठीक है। और उसके बाद है पेपर मेक मेक, और उसके बाद शेल आर्ट है, और टेराकोटा के अंदर कार्विंग्स कर रखी है, और कलरफुल पेंटेड वॉल्स हैं, रूफ है टेम्पल्स की, ठीक है। ये आप याद रखना क्योंकि भाई इमेज बेस्ड क्वेश्चन आते ही आते हैं आपके। एक ही टॉपिक वेरी इंपॉर्टेंट है भाई, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय केजीबीवी। इसमें क्या होता है, ये अगस्त 2004 में लॉन्च किया गया था अंडर दी सर्व शिक्षा अभियान, जिसको अब हम समग्र शिक्षा भी कहते हैं। ये क्या है, राइट टू एजुकेशन को इम्प्लीमेंट करने में मदद करेगा। इसके बेनिफिशियरीज कौन है, वो लड़कियां हैं जो एससी कैटेगरी से आती हैं, एसटी कैटेगरी से आती हैं, और ओबीसी कैटेगरी से हैं, माइनॉरिटीज़ हैं, या गरीब लड़कियां हैं वो इसमें आती हैं, या जो रिमोट एरियाज में लड़कियां रहती हैं जो अपनी स्टडीज़ को कंटिन्यू नहीं कर पाई। सो, ऐसे में क्या है कि एक सेफ एक सेफ एजुकेशनल एनवायरनमेंट मिले लड़कियों को, बैकवर्ड क्लासेस की लड़कियां हैं, गरीब लड़कियां हैं उनको, ये इसका मेन ऑब्जेक्टिव है। और ताकि ड्रॉप आउट लड़कियां भी पढ़ पाएँ और लिटरेसी रेट बढ़े हमारे इंडिया में, ठीक है। एक और योजना है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। ये क्या है, ट्वेंटी सेकेंड जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी फिफ्टीन को प्राइम मिनिस्टर जो हैं मोदी जी, उन्होंने लॉन्च किया पानीपत में इसको। और ये जॉइंट इनिशिएटिव था तीन मिनिस्ट्रीज का, जिसमें एक तो ministry of women and child development है, ministry of health and family welfare है, ministry of human resource development है। इसके ऑब्जेक्टिव्स हैं कि भाई जेंडर बायस जो सेक्स जो सिलेक्शन होता है, ठीक है, यानी कि लड़कियों के साथ भेदभाव किया जाता है बहुत ज़्यादा, और होता क्या है कि भाई इससे लड़कियों की सेफ्टी हो, ठीक है, और सिक्योरिटी हो, इसीलिए ये योजना लाई गई। हर लड़की को बराबर की एजुकेशन मिले, क्वालिटी एजुकेशन मिले, हर लड़की हर फील्ड में पार्टिसिपेट कर पाए, चाइल्ड सेक्स रेशियो बढ़े और एक होलिस्टिक एनवायरनमेंट हो भाई लड़कियों के भी एम्पावरमेंट के लिए, स्टीरियोटाइप्स को तोड़ा जाए, इसलिए ये बनाया गया। आई होप आपको समझ आ रहा हो। अब अगला जो हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है significance of clinical nutrition and dietetics. तो देखो भाई, क्लिनिकल न्यूट्रिशनिस्ट जो होता है या डाइटिशियन जो होता है, इसका इंपॉर्टेंट रोल होता है हमारे बीमारियों को दूर करने में और हमारी हेल्थ को अच्छा रखने में। सो, जैसे नए नए डिजीज़ हैं, एच आई वी एड्स है और नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेस हैं, जैसे ओबिसिटी है, डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है, ब्लड प्रेशर है, ये बहुत बढ़ता जा रहा है। सो, जिसके लिए पॉपुलेशन को न्यूट्रिशनल केयर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, चाहिए ही चाहिए, और डाइट काउंसलिंग बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है। सो, बहुत अच्छे से आप अप्रोप्रिएटली मैनेजमेंट कर पाएँ अपने अलग अलग डिजीजेस का। एक थेराप्यूटिक डाइट बहुत इंपॉर्टेंट होती है, डाइटिशियन जो बताते हैं। और to learn newer techniques in nutrition, latest supplements, methods and role of various nutrients and other substances like nutraceuticals and phytochemicals and bioactive substances for nourishment of patients. Patients को आप उनकी वेलनेस के लिए और नए नए सप्लीमेंट्स वगैरह बताना, ये सब कौन बताएगा? एक डाइटिशियन ही बता सकता है। और जो डाइटिशियन होता है वो एक सिस्टमेटिक और लॉजिकल अप्रोच हमेशा दिखाता है, फोकस करता है। हर पेशेंट्स की अलग भाई यूनिक नीड होती है, अलग अलग ज़रूरतें होती हैं सभी की। सो यहाँ पे हम कह सकते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंस है क्लिनिकल न्यूट्रिशन की। आगे बढ़ते हैं अब हम। अगला जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है फीडिंग रूट्स। तो देखो भाई कैसे कैसे आप फीडिंग करवा सकते हो। बाय माउथ करवा सकते हो, डायरेक्ट खिला के, ट्यूब फीडिंग होती है, ट्यूब डाल दी जाती है, और एक होता है इंट्रावेनस फीडिंग, ठीक है। तो ये आपकी नसों के अंदर इस तरीके से कुछ डाल के और फिर फीडिंग करवाई जाती है। और फीडिंग रूट्स मैंने आपको बता ही दिए हैं कि भाई ओरली या तो आप सीधा खा सकते हो, ये तो बेस्ट होता ही है। ट्यूब फीडिंग भी मैंने आपको दिखा दी है कि भाई किस तरीके से होता है, एक ट्यूब फिट कर दी जाती है। अगर गैस्ट्रो, ठीक है, गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक्ट जो है वो दिक्कत कर रहा है तो ये होता है। और इंट्रावेनस फीडिंग होती है, ठीक है, नसों के अंदर डाल के और उसके बाद की जाती है, ये आपको पता ही होगा। तो ये फीडिंग रूट्स होते हैं। तो भाई हमारा जो अगला टॉपिक है वो है इफेक्ट्स ऑफ ओवर न्यूट्रिशन। अगर आप ज़्यादा ही कुछ खा लेते हो तो आपको मोटापा हो सकता है, हाइपरटेंशन, डायबिटीज़, कैंसर, अर्थराइटिस, आपकी लाइफ को अफेक्ट कर सकता है भाई, फाइनेंशियल बर्डन बढ़ सकता है आपके ऊपर। और वो क्या फैक्टर्स हैं जो कि न्यूट्रिशन प्रॉब्लम्स होती हैं हमें, न्यूट्रिशनल प्रॉब्लम्स, किसी में कोई न्यूट्रिशन वैल्यू कम पाई जाती है, ठीक है, किसी किसी के अंदर कमी हो जाती है, किसी में बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो देखो भाई ये क्या होता है कि पॉवर्टी, अगर आप गरीबी में रहते हो तो आपको वो न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता। आप अगर टॉयलेट्स की तरफ आपका एक्सेस कम है तो भी आपको बहुत सी दिक्कतें हो सकती हैं। पॉलिटिकल विल भी एक मैटर है भाई, अगर सरकार का मन ही नहीं है कुछ करने का तो ये होता है। गवर्नमेंट पॉलिसीज भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ नहीं मिलती जिसकी वजह से न्यूट्रिशनल प्रॉब्लम्स आती हैं। और एग्रीकल्चरल पॉलिसीज़, ठीक है, ये भी मैटर करती है। इकोनॉमिकल फैक्टर्स भी होते हैं, यानी कि फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं या नहीं है अगले के पास अपने बच्चे को कुछ खिलाने के लिए या खुद खाने के लिए।
पीने का सेफ वाटर अवेलेबल नहीं होता बहुत जगहों पर, सैनिटेशन अच्छा नहीं होता, खाना, कुछ सोशो कल्चरल फैक्टर्स भी होते हैं। अब मैं आपको कुछ इमेजेस दिखाता हूँ। ये जो पिक्चर में आपको दिख रहा है इस बीमारी को कहते हैं मेरेस्मस। और एक और ये जो बीमारी दिख रही है, पेट आपको थोड़ा मोटा दिख रहा है, बाकी पूरा शरीर पतला है, इसको कोशियोरकर कहते हैं। और ये एनीमिया है, ठीक है, खून की कमी हो जाती है। ये नाइट ब्लाइंडनेस है, ठीक है, और ये गोइटर है, ये जो गले में ये आ जाता है, ठीक है, गांठ सी बन जाती है, तो इसको हम कह सकते हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये याद रखना इमेज। अब मैं आपको कुछ ओल्ड मेथड्स बताता हूँ फूड प्रोसेसिंग और प्रिजर्वेशन की, खाने को बचाए रखने के लिए। सन ड्राइंग होती थी भाई, धूप में सुखाया जाता था, कंट्रोल्ड फर्मेंटेशन होता था, सॉल्टिंग होती थी, आपने देखा होगा अचार वगैरह में नमक वगैरह डाल दिया जाता है, या पिकलिंग आपको पता ही है। कैंडिंग भी एक प्रोसेस है, ठीक है, रोस्टिंग भी एक प्रोसेस है, रोस्ट करने से फिर वो प्रिजर्व रहती है चीज़ें। स्मोकिंग भी होता है, बेकिंग भी होता है, या यानी कि और मसालों को भी यूज़ किया जाता है भाई प्रिजर्वेटिव्स के रूप में। सो ये हो जाएगा। अब देखो खाना जो होता है वो पेरिशेबिलिटी के उस पे बेस पे ना हम तीन पार्ट्स में इसको क्लासीफाई करते हैं। एक होता है पेरिशेबल फूड्स, ये वो खाने हैं जो जल्दी ख़राब हो सकते हैं, जैसे आपका दूध है, दही है, मछली है, मीट है। फिर आते हैं सेमी पेरिशेबल, ये क्या होता है कि भाई एक से दो हफ्ते तक चल सकते हैं, इसमें आपके अनियन हैं, पटेटोज हैं। फिर आते हैं नॉन पेरिशेबल फूड्स, जो बहुत लंबे समय तक भी आपके ख़राब नहीं होते अगर पड़े हुए हैं तो, जैसे राइस है, गेहूं है, दालें हैं, ऑयल सीड्स हैं। सो ये सब इसमें आता है। अब अगला टॉपिक है हमारा हैजार्ड। हैजार्ड का मतलब होता है कि एक ऐसी प्रोबेबिलिटी की जिससे आपको नुकसान होने वाला है, ठीक है। हैजार्ड्स में एक तो बायोलॉजिकल हैजार्ड्स होते हैं, यानी कि जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं हमारे, ये भी दो तरीके से हैं, इन्फेक्शंस हैं और पॉइजनिंग है। फिर दूसरा आता है फिजिकल हजार्ड्स, ये क्या है, कोई भी फिजिकल मैटर है, ठीक है, अगर खाने में आ जाता है, जैसे बीड़ी सिगरेट है, कोई बाल पड़ जाता है खाने में, पत्थर कंकड़ आ जाता है, बटन पड़ जाता है, nuts, nails, bolts, match sticks, ठीक है, ये भी पड़ सकता है भाई खाने में, तो उससे खाना खराब हो सकता है, आपको नुकसान हो सकता है। केमिकल हजार्ड्स भी होते हैं, जिन केमिकल सब्सटेंसेस से आपको जो है खाने में अगर वो आ जाता है जाने अनजाने में तो नुकसान हो सकता है, पेस्टिसाइड्स, केमिकल रेसिड्स, ठीक है, टॉक्सिक मेटल्स, सो ये हो जाएगा। अब यहाँ पे एक टॉपिक है हमारा कंटेमिनेशन और एडल्ट्रेशन, इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है, ठीक है, ये पूछ सकता है। सो कंटेमिनेशन में क्या होता है, it is the presence of harmful और ऑब्जेक्शनेबल फॉरेन सब्सटेंसेस इन फूड। खाने के अंदर कुछ ऐसी चीजें आना जो कि नुकसानदायक हो सकती हैं, जैसे केमिकल माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, डायल्यूटेंट्स हैं, ठीक है, और फॉर एग्जांपल लकड़ी, कंकड़, पत्थर, ठीक है, पेस्टिसाइड्स आ जाएं। एडल्ट्रेशन का मतलब होता है कि आप पूरे इंटेंशन के साथ चीज़ों को सस्ता बनाने के लिए चीटिंग करते हो और आप गलत चीज़ें उसमें मिला लेते हो, जैसे दूध के अंदर पानी मिला लेना, समझ में आ रहा है, दूध में से क्रीम बाहर निकाल लेना। सो ये हमारा होता है कंटेमिनेशन और एडल्ट्रेशन में बेसिकली जो हमारा डिफरेंस होता है। ओके, अब मैं आपको कुछ फूड स्टैंडर्ड्स रेगुलेशंस बताने वाला हूँ, ठीक है। सबसे पहली जो पिक्चर आपको दिख रही है इसको हम कहते हैं आईएसआई मार्क। ये बीआईएस जो होता है यानी कि the bureau of Indian standards ये देता है। एग्जाम्पल क्या है भाई, फूड प्रोडक्ट्स में आपको देखने को मिलेगा coffee, salt, biscuit, custard powder वगैरह में। कंज्यूमर गुड्स में भी ये देखने को मिलता है, फैंस में, रेगुलेटर्स में, गीजर्स में, रॉड्स में, प्रेशर कुकर में, मिक्सी में। फिर उसके बाद आता है एग मार्क का निशान। ये क्या है, एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स पे होता है, बेसन, आटा, ग्रेन, स्पाइसेस, घी, ठीक है, और हनी। फिर एक और निशान आपका है एफ एस एस ए आई, ठीक है। F S S A I जो होता है इसका निशान कुछ इस तरीके से होता है, इसको हम कहते हैं food safety and standards authority of India. और आगे बढ़ते हैं, अब जो हमारा अगला टॉपिक है वो है services available in early childhood care and education. So services में जो होती हैं वो है क्रैच होते हैं, डे केयर सेंटर होते हैं, नर्सरी स्कूल्स होते हैं, एनजीओज होते हैं, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज होती हैं, ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स होते हैं। और अगर मैं आपको बताऊं अर्ली चाइल्डहुड केयर और एजुकेशन में आप कहाँ करियर बना सकते हो, आप नर्सरी स्कूल में टीचिंग कर सकते हो, आप केयर टेकर बन सकते हो, आप टीम मेंबर बन सकते हो अलग अलग प्रोग्राम्स जो चलाए जाते हैं जैसे आईसीडीएस है, ठीक है। और आप प्रोफेशनल्स बन सकते हो प्लानिंग वगैरह करवाने में, एनजीओज वगैरह के लिए आप एंटरप्रेन्योर बन सकते हो, ठीक है। आप एक्टिविटी क्लब्स बना सकते हो, खुद के प्री स्कूल खोल सकते हो, एजुकेशनल पिकनिक्स आप ले जा सकते हो, आप पीजी कर सकते हो, डिप्लोमा कर सकते हो, डिग्री कर सकते हो भाई अर्ली चाइल्डहुड केयर में, पीएचडी भी कर सकते हो अगर आप ज़्यादा पढ़ लिए। अगला जो टॉपिक है वो है द जुवेनाइल जस्टिस, ठीक है। द जुवेनाइल जस्टिस जिसको हम कहते हैं care and protection of children act 2000 and the juvenile justice act 2015। ये एक ऐसा एक्ट है जो कि एक प्राइमरी लीगल फ्रेमवर्क है जो कि एडोलसेंट्स के लिए बनाया गया था और बाद में इसको रिप्लेस किया गया एक्ट जो 2015 का आया। ये दो कैटेगरी के बच्चों के साथ कंसर्न करता है ये जो एक्ट है हमारा, ठीक है। आप अगर इसको देखोगे पहले वो कैटेगरी में आते हैं those who are in conflict with law, यानी कि these are also called juvenile delinquents, ठीक है, delinquents, they are arrested by the police, इनको पुलिस अरेस्ट करती है जो भी आईपीसी की अगर आप किसी भी चीज़ को वॉयलेट करते हैं, ठीक है। और दूसरे हैं those considered to be in need of care and protection. तो ये दो तरीके की कैटेगरीज होती हैं हमारी। ये एक्ट क्या करता है, provides for adopting a child friendly approach in the adjudication and disposition of matters in the best interest of children. बच्चे की भलाई के लिए ही ये पूरा एक्ट बनाया गया है। आ, बहुत सारे आ, इनको प्रॉपर केयर दी जाती है बच्चों को, उनका अच्छे से ट्रीटमेंट किया जाता है। और ये एक्ट जो है ये कहीं ना कहीं चाइल्ड राइट्स कन्वेंशन से भी मतलब कहीं ना कहीं रिलेटेड है।
और जिनके पास खुद का घर नहीं है, कोई शेल्टर नहीं है, ठीक है, कोई ऐसे बच्चे हैं जिनको त्याग दिया है या जिनके माँ बाप नहीं हैं, स्ट्रीट चिल्ड्रन हैं, भागे हुए बच्चे हैं, घर से गुम हो गए हैं, या कोई ऐसे हैं जो किसी गार्जियन के साथ रहते हैं, ठीक है, जो कि कंट्रोल सही से नहीं हो पा रहे हैं, या जो मारे जा सकते हैं, या जिनके साथ अब्यूजिंग हो रही है, वो सारे आते हैं। जो मेंटली और फिजिकली चैलेंज बच्चे हैं, बीमार बच्चे हैं, उन सभी के लिए ये एक्ट कहीं ना कहीं बहुत ही अच्छा है। या कोई आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट हुआ हो, या कोई बच्चा ऐसा है जो ड्रग एडिक्टेड है, ठीक है, और कोई डिजास्टर की वजह से कोई बच्चा परेशान हो रहा है। बहुत बारी ऐसे बच्चों को भी लाया जाता है जो अबेंडेंट बच्चे हैं, ऑर्फन्स हैं, या जो रेड लाइट एरियाज से लाए जाते हैं, चाइल्ड लेबरर्स होते हैं जिनको बचाया जाता है, ठीक है। सो ये अगला टॉपिक है integrated child development services ICDS। इसको समझते हैं। इसका ऑब्जेक्टिव होता है to meet the health, nutrition, stimulation and early learning और educational needs of children below six year. छः साल से नीचे वाले जो बच्चे होते हैं उनके लिए है, उनके डेवलपमेंट के लिए है। बेसिक हेल्थ केयर सर्विसेज मिले, न्यूट्रिशन प्रोग्राम चलाए जाते हैं भाई जो प्रेग्नेंट वीमेन्स हैं और जो लैक्टेटिंग मदर्स हैं जो अभी बच्चों को स्तनपान करवा रही हैं। So it is the world's largest early childhood programme, दुनिया का सबसे बड़ा अर्ली चाइल्डहुड प्रोग्राम है। ये आंगनवाड़ी वगैरह भी खोली जाती है इसी के अंदर। सो करेंटली 41 करोड़ चिल्ड्रन जो हैं उनको ये फ़ायदा मिल रहा है इससे, ओके, और आंगनवाड़ीज वगैरह भी चलाई जाती हैं। अगला टॉपिक है youth programme in India, national youth policy, ठीक है। नेशनल यूथ पॉलिसी जो है आपकी, इसके अंदर आपका द एनएसएस भी आता है, ठीक है, और नेहरू युवा केंद्र संगठन भी आता है, ठीक है, आपका कॉमनवेल्थ यूथ प्रोग्राम भी आता है, स्काउट्स और गाइड्स भी इसी में आते हैं। तो एनएसएस के बारे में आपने सुना ही होगा, ठीक है। और एनएसएस जो है आप मतलब भाई समाज के लिए काम करते हो, ठीक है, बच्चों को, स्कूल के बच्चों को, कॉलेजेस के बच्चों को कम्युनिटी के लिए सर्व करने के लिए मौका मिलता है इसमें, ठीक है। और अगर मैं आपको बताऊं, नेहरू युवा केंद्र संगठन जो है ये 1972 में बनाया गया। रूरल जो बच्चे हैं उनके अंदर स्किल डेवलपमेंट हो सके इसके लिए बनाया गया। अगला टॉपिक है एलिमेंट्स ऑफ डिज़ाइन। डिज़ाइन के कितने एलिमेंट्स होते हैं? कलर है, लाइन है, टेक्सचर है, शेप है या उसकी फॉर्म है, ठीक है। अब है कितने तरीके के कलर होते हैं। प्राइमरी कलर है, सेकेंडरी कलर है और टर्शियरी कलर है। प्राइमरी कलर वो होते हैं, ये बेसिक कलर्स होते हैं जिनको किसी और के साथ मिक्स करके नहीं बनाया जाता। रेड है, येलो है, ब्लू है। सेकेंडरी कलर में वो आते हैं जब दो प्राइमरी कलर को मिला दिया जाता है, जैसे ब्लू और येलो जोड़कर ग्रीन बन रहा है, ब्लू और रेड जोड़कर पर्पल बन रहा है, रेड और येलो जोड़कर ऑरेंज बन रहा है। फिर आते हैं हमारे tertiary colours, when two colours जिसमें से एक प्राइमरी हो सकता है, एक सेकेंडरी हो सकता है, जब इनको सेम क्वांटिटी में मिलाया जाता है तो टर्शियरी कलर बनते हैं। जैसे रेड और ऑरेंज को मिलाकर रेड ऑरेंज बनता है, रेड पर्पल को मिला के रेड पर्पल बन रहा है, ठीक है, येलो ग्रीन को मिला के येलो ग्रीन बन रहा है। सो ये हमारा पूरा कलर व्हील होता है, ठीक है, आप इसको देख सकते हो। आगे बढ़ते हैं अब हम।
देखो भाई लाइन जो होती है डिजाइनिंग में, तो एक तो स्ट्रेट लाइन होती है और कर्व लाइंस होती हैं। स्ट्रेट में वर्टिकल है, हॉरिजॉन्टल है, डायगोनल है, और कर्व लाइन में लॉन्ग और फ्लोइंग कर्व्स आते हैं, लार्ज राउंडेड कर्व्स आते हैं, टाइनी और पफी कर्व्स आते हैं। जैसे मैं आपको बताऊं स्ट्रेट लाइन है तो भाई वर्टिकल लाइन है, डायगोनल लाइन है, इस तरीके से होंगी, वर्टिकल है तो सीधी होंगी, हॉरिजॉन्टल है तो ऐसी होंगी, ठीक है। और कर्व लाइंस होती हैं, लॉन्ग एंड फ्लोइंग कर्व्स होते हैं भाई, जिसमें बहुत लंबे लंबे ऐसे होते हैं, कहीं कहीं टाइनी और पफी कर्व्स होते हैं, कहीं लार्ज लार्ज कर्व्स होते हैं, ठीक है, कपड़ों में इस तरीके से। तो ये आपके लाइंस हो जाए। अब एक टॉपिक है आपका फैशन डेवलपमेंट। तो देखो the ancient and medieval styles did not change for almost a century. Fashion changes हमें देखने को मिलते हैं वेस्टर्न सिविलाइजेशन से, ग्लोबलाइजेशन से। सो, पहला है यहाँ पे फैशन हब फ्रांस। देखो फ्रांस का डोमिनेंस बहुत ज़्यादा है इंटरनेशनल फैशन के अंदर एटीन सेंचुरी से। So the style of royal costumes of emperor Louis fourteen and his court members made Paris the fashion capital. देखो यूरोप की जो है कैपिटल आप कह सकते हो, फैशन कैपिटल है, वो पेरिस मानी जाती थी। The silk ribbon and lace for the items of emperors, ठीक है, ये सब यूज़ किए जाते थे, अलग अलग सिटीज से आते थे। और गारमेंट मेकिंग का जो आर्ट होता था उसको कोचर कहा जाता था, ठीक है। और जो बंदा गारमेंट के डिज़ाइन में लगा रहता था उसको कोचरर कहा जाता था, ठीक है। और मैं आपको बताऊं इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से और भी बहुत ज़्यादा एडवांसमेंट आया, ठीक है। ये कुछ एग्जाम्पल हैं टेम्परेरी फैशंस के, फटी कटी जीन्स पहनना, ये लिमिटेड टाइम के लिए फैशन आता है और फिर चला जाता है। और अब मैं आपको कुछ ऐसे एग्जाम्पल दिखाता हूँ जो क्लासिकल हैं, जो कभी चेंज नहीं होंगे। साड़ी है, कुर्ता है, कोट पैंट है, आप इसको ये समझ लो आने वाले सौ सालों तक भी चेंज नहीं होगा ये फैशन। लेकिन जो ये फैशन है, जैसे for example bell bottom pant चलती है, ठीक है, बेल बॉटम पैंट का फैशन थोड़े समय के लिए आता है, डेनिम का फैशन थोड़े समय के लिए आता है, कटी फटी जीन्स है। अब मैं आपको वॉशिंग इक्विपमेंट्स के बारे में बता देता हूँ। वॉशिंग मशीन्स होती हैं, एक तो टॉप लोडिंग जहाँ पे ऊपर से कपड़े डालते हैं, एक होती है फ्रंट लोडिंग जहाँ पे आप सामने से कपड़े डालते हो। अ, मशीन भी तीन टाइप्स की है, एक तो मैनुअली ऑपरेटेड होती है जो कि पूरी आपको मैनुअली ही उसमें सब कुछ करना होता है। एक सेमी ऑटोमेटिक होती है जो कि आप थोड़ा सा मशीन काम करती है, थोड़ा आपको करना पड़ता है। और एक होती है फुल्ली ऑटोमेटिक। देखो मैनुअल वाले में बस कपड़े धुलते हैं, उसमें सुखाने का जुगाड़ नहीं होता। सेमी ऑटोमेटिक में धुलते भी हैं, सूख भी जाते हैं, और फुली ऑटोमेटिक में तो भाई सब कुछ अंदर ही अंदर हो जाता है, ठीक है। सो ये याद रखना। देखो भाई जो कपड़े होते हैं हॉस्पिटल के अंदर, जो हॉस्पिटल्स में या होटल्स में, तो वहाँ पे कैसे मेंटेनेंस की जाती है। तो हॉस्पिटल लॉन्ड्रीज में हाइजीन और क्लीनिनेस का बहुत ध्यान रखा जाता है, डिसइंफेक्शन का भी बहुत ध्यान रखा जाता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा इन्फेक्शन हॉस्पिटल्स वगैरह में ही हो सकता है। ज़्यादातर जो कपड़े होते हैं ब्लैंकेट्स को छोड़कर वो कॉटन के होते हैं, वाइट कलर के होते हैं, जल्दी से वो जो है सूख जाते हैं, ठीक है। और अगर मैं आपको बताऊं हॉस्पिटल लॉन्ड्री में removal of stains and other special finishes such as starching, whitening and ironing etcetera, ये सब चीज़ें होती हैं, ठीक है। ऐसा are not given special attention.
ठीक है। और repair and mending and condemnation of the material may or may not form a part of the services required. So hospital laundry वगैरह में इतना ध्यान नहीं दिया जाता कि भाई कैसे फिनिश हो रहा है, कपड़ा सही से धुला है या नहीं धुला, ठीक है। बस ये है कि डिसइंफेक्शन हो जाए, सही से साफ हो जाए कपड़े। क्या क्या स्टेप होते हैं? सबसे पहले गंदे कपड़े उठाए जाते हैं अलग अलग डिपार्टमेंट्स में से, फिर उसको लॉन्ड्री तक ले जाया जाता है, फिर जो है बेड्स को अलग कर, बेड की चादर अलग हो जाती है, पेशेंट की ड्रेस अलग धुलती है, डॉक्टर की ड्रेस अलग धुलती है, ब्लैंकेट अलग हो जाते हैं, कपड़े धुलते हैं, वाटर एक्सट्रैक्शन होता है, पानी निकाला जाता है, कपड़े सुखाए जाते हैं, प्रेस होता है, आयरन की जाती है, फोल्ड किए जाते हैं कपड़े और वापस रख दिए जाते हैं और डिपार्टमेंट्स में पहुंचा दिए जाते हैं। देखो भाई, हॉस्पिटैलिटी सर्विसेज अलग अलग जगहों पे होती है। एक तो होटल होता है, होटल क्या है जहाँ पे आपको लॉजिंग, मील और बाकी सर्विसेज मिलती हैं। मोटल क्या है, यहाँ पे आपको पार्किंग फैसिलिटी मिल जाती है। लॉज क्या होता है, ये एक रेंटेड एकोमोडेशन होता है, यहाँ पे सो सकते हो आप, आपको खाना वगैरह नहीं मिलता। रिजॉर्ट क्या होता है, यहाँ आपको कुछ भाई टाइम पास करना है, आपको स्पोर्ट्स की फैसिलिटीज़ मिल जाती हैं, बहुत सारी एमिनिटीज़ मिल जाती हैं। देखो ये रिजॉर्ट होता है, ठीक है, ये एक लॉज होता है जो आपको दिख रहा होगा, ये मोटेल होता है, ये होटल होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अब हम। फिर उसके बाद आता है फर्निश्ड अपार्टमेंट्स, जहाँ पे सारे एमिनिटीज़ मिलती हैं आपको, अपार्टमेंट्स होते हैं ये। फर्निश्ड कैंप होते हैं, ठीक है, अगर आप हाइकिंग पे जा रहे हो, रॉक क्लाइंबिंग कर रहे हो, राफ्टिंग कर रहे हो, तो आपको इसकी ज़रूरत पड़ती है। देखो भाई, फ्रंट ऑफिस जो होता है डिपार्टमेंट का, उसमें क्या क्या होता है? बेल कैप्टन होता है, बेल बॉयज होते हैं, रिसेप्शनिस्ट होते हैं, कैशियर होता है, टेलीफोन ऑपरेटर होता है। फिर उसके बाद हाउस कीपिंग डिपार्टमेंट आता है, साफ सफाई वगैरह करना, ठीक है, ये मेन चीज़ें होती हैं इसकी, ठीक है। और पब्लिक एरियाज़ को साफ सफाई करना अच्छे से, और इसके अलावा फ्लावर वगैरह अगर कहीं लगाने हैं, अच्छे से मेंटेनेंस करनी है, उस पर ध्यान दे। देखो ये फोटो में आपको दिख रहा है, ये है हाउस कीपिंग डिपार्टमेंट, साफ सफाई करने का काम होता है इनका। अब एक चीज़ है भाई, कंज्यूमर क्या प्रॉब्लम फेल कर सकता है, उसको इन्फॉर्मेशन ना मिलना, मतलब कंज्यूमर क्या प्रॉब्लम फेस कर सकता है, या उसको गलत इन्फॉर्मेशन मिलना, उसको तोल भाव में गलती हो जाना, यानी कि कोई भाई चीटिंग करता है, कम दे देता है, ठीक है, और डुप्लीकेट सामान दे देना, ठीक है, यहाँ जो एडवर्टीजमेंट वगैरह होती है, वो जो प्रमोशन स्कीम्स वगैरह में भी कस्टमर बहुत बारी जो है भटक जाते हैं, या पुअर क्वालिटी का सामान आपको मिल गया हो, एडल्ट्रेशन मिलावटी सामान मिल गया हो, ज़्यादा महंगा कुछ मिल गया हो, है ना, या कस्टमर को इन्फॉर्मेशन ना मिल पाना, या इन्फॉर्मेशन ही गलत मिली हो। अब यहाँ पे एक एक्ट है, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट, एक्ट 1986 में पास किया गया था, बहुत बार इसको मॉडिफाई किया गया और अब ये 2019 में इसको फिर इम्प्लीमेंट किया गया। इसमें एक तो ये है कि कंज्यूमर को पूरा राइट है कंप्लेंट करने का, अथॉरिटी का, ठीक है, और जल्दी से उसको मदद मिले। कंज्यूमर कंपनसेशन के लिए भी क्लेम कर सकता है अगर उसको कोई लॉस हुआ हो, अगर यहाँ उसको कोई इंजरी हुई है, ठीक है।
मैं आपको कुछ कंज्यूमर राइट्स बता देता हूँ। राइट टू सेफ्टी, ठीक है, राइट टू बी इन्फॉर्म्ड, आपको पता चले, राइट टू चूज, आप कुछ भी अपने मर्जी से ले सकते हो, राइट टू बी हियर्ड, आपको सुना जाएगा, राइट टू सीक रिड्रेसल, आपकी पूरी मदद हो, right to consumer education. So ये कुछ कंज्यूमर राइट्स होते हैं। भाई देखो कुछ ना निशान होते हैं जो आपको याद रखने हैं। आईएसआई का निशान है, सिल्क मार्क का निशान है, हॉल मार्क ज्वेलरी का निशान है, वूल मार्क का निशान है, ठीक है, एग मार्क है, ठीक है, और एफएसएसआई का निशान है, एफपीओ का निशान है। ये कुछ ऐसे निशान हैं जो आपको याद रखने चाहिए। तो भाई देखो, डेवलपमेंट कम्युनिकेशन के मेथड्स क्या-क्या होते हैं। कैंपेनिंग हो सकती है, ठीक है, रेडियो और टेलीविज़न से हो सकता है, प्रिंट मीडिया से हो सकता है, या इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का यूज़ हो सकता है। सो कैंपेनिंग कैसे होती है? स्वच्छता भारत, मतलब स्वच्छ भारत अभियान के लिए आपने कैंपेनिंग्स देखी होंगी, या ये आपको अपनी गाड़ी बंद कर देनी चाहिए जब लाल सिग्नल होता है, रेड लाइट, ठीक है, रेड लाइट ऑन, गाड़ी ऑफ, ये सारी चीज़ें ना कैंपेनिंग में आती हैं अगर आपको पता हो। और भाई देखो रेडियो और टेलीविज़न सबसे पॉपुलर हैं, चीपेस्ट हैं, मास मीडिया के सोर्स हैं जहाँ से आपको इन्फॉर्मेशन मिलती है। और रेडियो तो सबसे ज़्यादा एक्सेसिबल है, ज़्यादातर लोगों के पास होता ही होता है। और मैं आपको बताऊँ, आप काम करो चाहे रेस्ट करो, रेडियो तो आप सुन ही सकते हो, ठीक है। रेडियो के लिए भी आपको पता है कि भाई आकाशवाणी और भाई रेडियो वगैरह बहुत शुरू से भारत में आप समझ लो कि आज़ादी के बाद से ही आफ्टर इंडिपेंडेंस रेडियो बहुत चला है हमारे इंडिया में। फिर आपका टेलीविज़न आता है। टीवी जो है ये क्या है कि television in India under All India Radio began on September 15 1959 as an experiment, ठीक है, ये एक एक्सपेरिमेंट था। टेलीविज़न एज दूरदर्शन, दूरदर्शन की तरह इसको लाया गया था इंडिया के अंदर, और बाद में 1976 में इसको एक सेपरेट।